आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूं आपके साथ मुस्कान अजमानी। चलिए रुक करते हैं छत्तीसगढ़ की खबरों की ओर। तो जगदलपुर में चुनावी सरगर्मियां तेज हो गई है, जिसको लेकर आबकारी मंत्री बस्तर प्रभारी ने साफ तौर पर कहा कि पार्टी हाईकमान का निर्णय जो होगा उसे वो सहर्ष स्वीकार करेंगे। आगे मंत्री ने कहा कि वो एक छोटे से कार्यकर्ता है, टिकट वितरण कार्य पार्टी हाईकमान करते हैं। वहीं इस मुद्दे पर प्रदेश महामंत्री भाजपा ने तंज कसते हुए कहा कि भूपेश सरकार ने जनता से वादा खिलाफी की है, अब उनके मंत्री विधायकों को टिकट कटने का डर सताने लगा है। उन्होंने कहा कि पी सी सी चीफ पहले कहते थे जीतने वाले कैंडिडेट को टिकट दिया जाएगा, पर अब कहते हैं सर्वे किया जाएगा फिर टिकट दिया जाएगा। उन्होंने सरकार पर कटाक्ष करते हुए ये भी कहा कि सरकार की सरकार को अपने नुमाइंदों, अपने जनप्रतिनिधियों के कार्यों पर भरोसा नहीं है। भूपेश सरकार ने लोगों के भरोसे को तोड़ा है। खबर जगदलपुर से है, जहां भाजपा किसान मोर्चा प्रदेश अध्यक्ष पवन साहू ने संभागीय बैठक की। आगामी राजनीतिक योजना पर विचार भी किया गया। बता दें कि भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चा की संभागीय बैठक का आयोजन आज भाजपा जिला कार्यालय में किया गया। इस महत्वपूर्ण बैठक में भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष पवन साहू उपस्थित रहे। वहीं संभाग स्तरीय बैठक में आगामी तीन महीने की रणनीतिक कार्य योजना पर भी विचार किया गया। वहीं सभी सहकारी समितियों में जन चौपाल लगाने और गांव से लेकर खरीदी केंद्रों तक किसानों से चर्चा करने में किसान मोर्चा जुटेगा।
कि कोख में बच्चा आता है से लेकर किसी भाई का बहन का इंतकाल हो जाता है, वहां तक के लिए डॉक्टर रमन सिंह जी की सरकार ने जन कल्याणकारी योजनाओं के द्वारा छत्तीसगढ़ के भला में, किसानों के भलाई के लिए कार्य की थी। इस सब के बाद छत्तीसगढ़ के किसानों को तरह तरह के झूठे वादे करके यह भूपेश बघेल जी की सरकार ने सरकार बनाई और ऐसे समय पर छत्तीसगढ़ में चाहे धान खरीदी के नाम से हो, चाहे कर्ज माफी के नाम से हो, चाहे अन्य के किसानों को खाद की समस्याओं से लेकर सिंचाई, पानी, बिजली, लो वोल्टेज की समस्या से लेकर सभी समस्याओं को लेकर किसान जूझ रहा है।
अंबिकापुर में पुलिस ने साइबर ठगों के तार पाकिस्तान से जुड़े होने की पुष्टि कर दी है और अब पुलिस सेंट्रल एजेंसी के साथ मिलकर आगे की जांच कर रही है। दरअसल कुछ महीने पहले एक महिला को अज्ञात की ओर के बी सी से फोन आया था और पच्चीस लाख जीतने की बात कही गई थी, जिसे लेने के लिए सिक्योरिटी मनी के नाम पर एक लाख पचास हजार जमा करने के बावजूद जब रुपए महिला को नहीं मिले तो महिला ने पुल से छलांग लगाकर अपनी जान दे दी, जिसके बाद तफ्तीश में पता चला कि मृतका के मोबाइल के आधार पर साइबर सेल की मदद से पातसाजी की गई है, जिससे पुलिस बिहार से सात आरोपियों को गिरफ्तार कर ट्रांजिट रिमांड पर सरगुजा लेकर आई है। वहीं इनके तार नेपाल और पाकिस्तान से जुड़े हुए बताए गए हैं। वहीं आरोपियों के पास से चौदह सिम कार्ड, सत्रह ए टी एम, ग्यारह मोबाइल और ग्यारह सौ की नकदी भी बरामद की गई है।
तेईस मार्च को सीतापुर थाना अंतर्गत एक महिला के आत्महत्या करने की घटना सामने आई थी। उसमें तस्दीकी में ये समझ में आया कि वो महिला ऑनलाइन ठगी का शिकार थी। के बी सी के नाम पे, उनकी लॉटरी लगाने के नाम पे उनसे लगभग डेढ़ लाख रुपए की राशि ठगी गई थी और वो विभिन्न समय में ठगी गई थी। अंतकाल उन्होंने जो है आत्महत्या कारित किया। इस घटना की संगीनता को देखते हुए धारा तीन सौ छह और चार सौ बीस के तहत में अपराध पंजीबद्ध किया गया था।
खबर जगदलपुर से है, जहां ग्राम बोरी गांव पहुंचकर बस्तर विधायक ने नवनिर्माण मंदिर का लोकार्पण कर लोगों को शुभकामनाएं दी और माता के दर्शन कर प्रदेश एवं क्षेत्र की सुख समृद्धि और खुशहाली की कामना की है। वहीं ग्रामीणों ने बताया कि देवगुड़ी धार्मिक आस्था एवं श्रद्धा का केंद्र है। इस दौरान विधायक ने कहा कि आप लोगों से मिलकर अच्छा लगा। सरकार चाहती है कि आदिवासी संस्कृति सुरक्षित रहे। शेड निर्माण से देवगुड़ी सुरक्षित और सुंदर हो गया है। जगदलपुर में सर्व ब्राह्मण समाज ने भव्य रूप से भगवान परशुराम की जयंती मनाई है। सर्व ब्राह्मण समाज के संभागीय अध्यक्ष ने बताया कि अक्षय तृतीया और परशुराम जयंती के मौके पर पूरे विधि विधान से पूजा अर्चना कर प्रसाद वितरण किया गया है, जिसके बाद विशाल बाइक रैली निकाली गई और शाम को सर्व ब्राह्मण समाज ने दंतेश्वरी मंदिर परिसर से एक भव्य शोभा यात्रा भी निकाली है, जो शहर के सब प्रमुख चौराहों से गुजर कर वापस दंतेश्वरी मंदिर प्रांगण में समाप्त होगी, जहां महाआरती का आयोजन किया जाएगा और फिर महाबली मंदिर के विशाल भंडारे के आयोजन के साथ कार्यक्रम का समापन होगा।
बाइक रैली का आयोजन किया गया है। बाइक रैली निकल चुकी है। हमारी शोभा यात्रा की पूरी तैयारी है। पूरे जोश खरोश के साथ सर्व ब्राह्मण समाज के युवा, सर्व ब्राह्मण समाज के सारे बुजुर्ग लोग इस आयोजन में शरीक हो रहे हैं और पूरी सफलता के साथ महा विशाल शोभा यात्रा और साथ में विशाल बाइक रैली निकल चुकी है और उसका आयोजन सफलतापूर्वक किया जा रहा है।
की विशाल बाइक रैली निकली, जिसमें सात सौ से आठ सौ युवा जो है रैली में बाइक रैली में शामिल हुए। तत्पश्चात अभी वरिष्ठ महिलाओं का विशाल शोभा यात्रा निकाला जा रहा है। शोभा यात्रा में सर्व ब्राह्मण समाज के अलावा सर्व हिंदू समाज, सभी सनातनी समाज के लोग शामिल हो रहे हैं। शोभा यात्रा पश्चात मां दंतेश्वरी मंदिर के सिंह जोड़ी में महाआरती का धार्मिक आयोजन किया जाएगा। तत्पश्चात।
है। सर्व ब्राह्मण समाज के द्वारा परशुराम जन्मोत्सव मनाया जा रहा है। इसमें सभी समाज की सहभागिता है। सभी हिंदू सनातनी इसमें मिलजुल कर बड़े उत्साह के साथ में इस शोभा यात्रा में शामिल हुए हैं। प्रातः शरीर पालन ब्राह्मण समा, समाज के भवन में परशुराम भगवान के हवन है, पूजन है और आरती का कार्यक्रम रखा गया था, जिसमें प्रसाद वितरण भी किया गया और अभी संध्या को।
जगदलपुर में संसदीय सचिव और विधायक जगदलपुर ने अपने सहयोगियों के साथ ईदगाह भाटा पहुंचे लोगों को ईद की मुबारकबाद दी है। वहीं नमाज अदा कर बाहर निकले हजारों रोजेदारों को विधायक ने बधाई भी दी और कहा कि बस्तर शांति और सौहार्द के लिए जाना जाता है, जिसमें सर्वधर्मों एवं समाजों की प्रमुख भूमिका रही है। मुस्लिम समाज भी इनमें से एक है। वहीं इससे पहले ईदगाह पहुंचकर उन्होंने शीत पेय समेत तमाम व्यवस्थाओं की कमान अपने साथी और सहयोगियों के साथ मिलकर संभाली। जगदलपुर में विश्व पृथ्वी दिवस पर एक खास कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। वहीं इस मौके पर कलेक्ट्रेट ने कहा कि स्वस्थ वातावरण बनाए रखने की प्रत्येक व्यक्ति की जिम्मेदारी है। जिले में गाड़ियों के शोरूम की ओर से कार मालिकों को कूड़ेदान वितरित करके उचित कचरा प्रबंधन को बढ़ावा दिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि हमें अपने और आने वाली पीढ़ियों के लिए एक स्वच्छ और स्वस्थ वातावरण बनाने के लिए मिलकर काम करना चाहिए। वहीं कार्यक्रम में कलेक्टर ने पर्यावरण संरक्षण के प्रतिज्ञा प्रमाण पत्र का भी वितरण किया है।
वो उसे सही दिशा मिल सके। अभी हमारे जिले में बाबू सेमरा पंचायत में एक बहुत बड़ी इकाई दस मीट्रिक टन प्रतिदिन की क्षमता से मशीन लगा है और वहां पर ऐसे जितने भी शहर के और आसपास के तीस गांव के कचरा जो निकलते हैं, वो गीला कचरा, सूखा कचरा, उसका वहां पर एक व्यवस्थित तरीके से निपटान कैसे हो सकता है, इसका हमारे द्वारा प्रयास किया जा रहा है। आज इस कार्यक्रम को करने के पीछे हमारा मूल उद्देश्य ये कि हम छोटे से कदम से भी एक बड़ा संदेश समाज के हर वर्ग को दे सकते हैं। सरकारें अच्छी सड़क, साफ सड़क बना सकती है, लेकिन वो शहर साफ तभी होगा जब हम अपने व्यवहार में परिवर्तन लाएंगे, हम अपने चरित्र में परिवर्तन लाएंगे और ये संकल्प लेंगे कि हम अपने शहर को, अपनी गली को, अपनी सड़क को सभी जगह स्वच्छता।
जगदलपुर के बस्तर मुख्यालय के लोगों ने छत्तीसगढ़ के सबसे बड़े तालाब की सफाई करने के लिए एक बार फिर अभियान छेड़ दिया है। एक बार फिर तालाब गंदा होने लगा है, जिसे देख दलपत सागर बचाओ अभियान के सदस्यों ने बैठक कर पुनः सफाई अभियान प्रारंभ करने का निर्णय लिया और सफाई अभियान शुरू भी कर दिया है। वहीं अभियान के सदस्यों ने सप्ताह के दो दिन यानी शनिवार और रविवार को दलपत में श्रमदान करने का निर्णय लिया है। बता दें कि लोग बड़ी संख्या में जल को दूषित करने वाली सामग्री तालाब में फेंक रहे हैं और उचित रख रखाव और नगर निगम के सफाई की सही क्रियावान नहीं होने के कारण तालाब एक बार फिर से विलुप्त होने की कगार पर आने लगा है।
से नौ बजे तक हम लोग किसी न किसी जगह पे दलपत सागर के आसपास साफ सफाई करेंगे, मिलजुल करके करेंगे। और जितने भी लोग हैं उन सबसे हमारा निवेदन है, आह्वान करते हैं सबको कि जब भी आपको शनिवार इतवार को वक्त मिले हमारे साथ ज्वाइन करिए। शहर हमारा है, जगदलपुर हमारा है, दलपत सागर हमारा है, तो हम सब लोग इसकी सफाई के लिए जो कर सकते हैं करें। और अच्छी बात है कि जगदलपुर की जनता स्वयं आ रही है और सब लोग जुड़ रहे हैं, ये अच्छी बात है। जी हाँ, जलकुंभी तो बहुत बड़ी समस्या है और निश्चित तौर पर इसके बारे में बार बार प्रयास किया गया है, कुछ कुछ निदान भी हुआ है, लेकिन फिर से बढ़ रहा है, आप देख रहे हैं। उसको सतत निगरानी की ज़रूरत है, सतत तरीके से साफ करने की।
इसका दुख होता है कि इस काम सिर्फ सौंदर्यीकरण का हुआ था, दलपत सागर के सफाई के लिए काम नहीं हुआ था। ऊपरी तौर से दलपत सागर बहुत सुंदर दिखता है, परंतु दलपत सागर का वास्तव में अस्तित्व आज भी खतरे में है, क्योंकि दलपत सागर का जो मूल समस्या है उसका समाधान आज तक नहीं हुआ है। उसकी गहराई के लेके, जलकुंभी के लेके जरूर सफाई होती है, परंतु सफाई ऊपरी तौर में हो रही है, स्थायी समाधान की ओर ध्यान देना चाहिए। और बहुत सी जगह ऐसी है जहाँ पे मशीनें नहीं जा पाती हैं, वहाँ पे भी बहुत कचरा जमा रहता है। तो हमारा ग्रुप ने ये सोचा है कि जहाँ मशीन नहीं जा पाती वहाँ पे हम पूरी सफाई करेंगे।
खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। देश दुनिया के तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए prime TV.
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।